Hello everyone, welcome back to my channel easy life with Varsha. तो आज sunday special में मेरे किचन में बन रहा है kadahi paneer. तो kadahi paneer बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया हुआ है चौकोर आकार में कटा हुआ प्याज और एक कैप्सिकम को चौकोर आकार में कट किया है। चौकोर आकार कट करने में क्या होता है ना, वो देखने में बड़ा ही अच्छा लगता है, खाने में तो टेस्टी होता ही है, देखने में भी काफ़ी खूबसूरत दिखता है। तो जैसे कि आप सबको पता है कि मैं ज़्यादा रेसिपीज़ तो बनाती नहीं हूँ, पर sunday special जो होता है कभी-कभी वो मैं ज़रूर शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने एक चम्मच, बड़े चम्मच के करीब ऑयल डाला है। अब मैं इसमें ये जो हमारे चौकोर कटे हुए प्याज थे इसको मैंने डाल दिया है और इसको थोड़ी देर के लिए फ्राई कर लेंगे। थोड़ी मतलब थोड़ा सा पक जाए, पूरा एकदम गलना नहीं चाहिए, आई मीन ब्राउन नहीं होना चाहिए, बस हल्का सा। साथ ही इसमें ऐड करेंगे हमारा कटा हुआ शिमला मिर्च, जिसे हमने चौकोर आकार में काटा था। अब दोनों को भून लेना है। प्याज मैंने पहले इसलिए ऐड किया था क्योंकि प्याज थोड़ा टाइम देता है और शिमला मिर्च ज़्यादा भूनने को नहीं, ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती इसको भूनने के लिए। तो अब दोनों को साथ में हम भून लेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। तो इसको थोड़ा सा पका लेना है, आई मीन थोड़ा सा ब्राउनिश करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, हल्का हल्का ही। हर संडे तो मैं रेसिपीज़ शेयर करती नहीं, लेकिन जिस संडे मैं कुछ स्पेशल बनाती हूँ मुझे लगता है कि आप लोगों के साथ शेयर करना चाहिए, तो मैं उस recipe के आपको आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। I hope कि आप लोगों को रेसिपीज़ अच्छी लगती होंगी, क्योंकि मेरा चैनल रेसिपीज़ का तो है नहीं, फिर भी जो भी चीज़ें मैं मेरे स्टाइल से बनाती हूँ, ना किसी ढाबे के स्टाइल से, ना किसी रेस्टोरेंट स्टाइल से, मेरे तरीके से बनी हुई चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ और इसीलिए उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद भी आता होगा। तो अभी इसमें थोड़ा सा तेल बचा हुआ है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, देखिए एक बड़ी इलायची है और तीन छोटी इलायची हैं, सात से आठ काली मिर्च है और इसमें लौंग है, पाँच सात कलियाँ लहसुन की हैं और एक बड़ा एक इंच का टुकड़ा है अदरक का, जिसको मैंने थोड़ा काट लिया है पीसेस में। तो इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से भून लेंगे। इसको जब भून के आप पीसते हो ना तो इसकी खुशबू, क्या खुशबू आती है। और जो थोड़ी सी प्याज थी, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, जो मैंने चौकोर आकार की काटी थी उसमें अंदर थोड़ी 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 सी प्याज बची हुई थी, तो वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और यहाँ पे मैंने दो टोमेटोज़ लिए हैं जिन्हें मैंने रफली चॉप किया है, मतलब बारीक नहीं चॉप किया है, ऐसे ही।
इन सबको अब अच्छे से आपको भून लेना है, ठीक है। आप चाहें तो जब हमने शिमला मिर्च और प्याज को भुना था तब आप पनीर भी फ्राई कर सकते हैं। मुझे बेसिकली फ्राइड पनीर पसंद नहीं है, इसलिए मैंने फ्राई नहीं किया था। अगर आपको फ्राई पसंद है तो आप पनीर भी साथ के साथ फ्राई कर सकते हैं, वो देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लगता है। मैं घर के लिए बना रही हूँ और मुझे और मुझे फ्राई पनीर पसंद नहीं है, इसलिए मैंने पनीर को फ्राई नहीं किया था। अगर आप लोगों को पसंद है तो आप पनीर भी फ्राई कर लीजिएगा पहले ही, जब आप शिमला मिर्च और वो प्याज फ्राई करेंगे तब। तो अब ये हो गया है हमारा। अब इसको हम निकाल लेंगे और मिक्सी के जार में डालकर हमको इसको पीस लेना है, लेकिन थोड़ा सा ठंडा होना हो जाने दीजिए, क्योंकि गरम-गरम आप पीसोगे ना तो हो सकता है कि वो भाप की वजह से बाहर निकल जाए। तो थोड़ा ठंडा होने के बाद आपको इसका पेस्ट बना लेना है। तो अब हमने ले ली है अपनी वही कढ़ाई। क्या होता है ना, हम लेडीज़ भाई बर्तन वर्तन बड़े हिसाब से यूज़ करते हैं, क्योंकि अब होटल वोटल में तो जाना नहीं है, खुद को खाने के लिए बना रहे हैं। तो मैंने सारी चीज़ें उसमें से निकाल ली हैं और उसी में मैंने डाल दिया है दो बड़े चम्मच के करीब ऑयल। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो तेज पत्ते। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने दो तेज पत्ता ऐड कर दिया है और एक दालचीनी का टुकड़ा है, एक इंच के करीब है। तो इन तीनों को आपको सबसे पहले डाल लेना है, थोड़ा सा हो जाए। हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। घर में लेडीज़ लोग क्या है ना, बड़े हिसाब से बर्तन यूज़ करते हैं, भाई ज़्यादा बर्तन जूठे ना हो तो अपने हिसाब से बना लेते हैं। अब होटल्स वगैरह में है तो भाई एक में मसाले तैयार किए, एक में फ्राई किया, अलग-अलग बर्तन यूज़ किए। ठीक है, हम तो अपने लिए ही बना रहे हैं ना। अब आप अगर बाहर कोई गेस्ट आ रहा है या फिर आप होटल वगैरह या अपना किसी उसके लिए बना रहे हो, तब आप अच्छे से बनाइए अलग-अलग तरीके से। घर में खाने के लिए हम अपने बर्तनों को अपने हिसाब से ही बनाते हैं, भाई हम हाउस वाइफ्स हैं। तो तेज़पत्ता और दालचीनी भुनने के बाद मैंने इसमें वही पेस्ट डाला है जो पेस्ट हमने बना के तैयार किया था हमारे मसालों का, खड़े मसालों का। तो अब मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर, ठीक है, और एक से डेढ़ चम्मच के करीब मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर आप अपने हिसाब से भी डाल सकते हो, क्योंकि कुछ लोग तीखा खाना पसंद करते हैं, कुछ लोग कम तीखा खाना पसंद करते हैं, तो आपको जैसे पसंद हो वैसे डाल सकते हो। आप चाहो तो मसालों में मिर्ची, हरी मिर्ची भी पीस सकते हो, जिन लोगों को हरी मिर्ची पसंद है। तो हमारे मसाले हो गए हैं भाई, भुन गए हैं। मसालों को अच्छे से भूनना है, तब तक भूनना है जब तक उसमें ऑयल ना छोड़ दे। इसके बाद आपने क्या करना है, आपने लेना है दूध। वैसे क्या होता है kadahi paneer में हम यहाँ पे फ्रेश क्रीम ऐड करते हैं, पर मैंने फ्रेश क्रीम मेरे पास थी नहीं। और मैंने आपको बताया है जैसे कि मैं मेरे स्टाइल से बनाती हूँ तो मैं इसमें मलाई वाला दूध लेती हूँ और उसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। मलाई को दूध में अच्छे से मिक्स कर लिया और उसके बाद वही दूध ऐड किया। आप बना के देखो क्या टेस्ट आएगा। तो मैंने वही दूध अब इसमें ऐड कर दिया है और अब इनको हम अच्छे से कम से कम पाँच मिनट तक भून लेंगे। मलाई जो है, मलाई थोड़ा सा और, क्योंकि मलाई होता है उसमें घी होता है तो थोड़ा सा और ऑयल छोड़ता है तो बहुत ऑयली ऑयली दिखने लगेगा। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे अपना वही फ्राई किया हुआ शिमला मिर्च और कांदा, यानी कि प्याज। तो इसको हमको पाँच मिनट तक ऐसे ही भूनते रहना है। और इसको भुनने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे हमारा स्पेशल इंग्रेडिएंट कसूरी मेथी, जिससे आपके शाही पनीर का, सॉरी, kadahi paneer का टेस्ट जो है वो बढ़ जाएगा, निखर जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर लिया है थोड़ी सी कसूरी मेथी। और अब हम ऐड करेंगे अपना पनीर। ये देखिए मैंने पनीर फ्राई नहीं किया है, मैं आपको फिर से बोल रही हूँ, अगर आपको पनीर फ्राइड पसंद है तो आप पहले से पनीर फ्राई करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे पनीर और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, मसालों में मिला लेंगे ताकि मसालों में जो है पनीर जो है वो मसाले अच्छे से सोख ले, मसाले पनीर के अंदर चले जाएं। जब आप पनीर फ्राई कर देते हो ना तो मसाले पनीर के अंदर नहीं जाते, बस इसीलिए मुझे अंदर से ना पनीर पसंद नहीं आता, इसलिए मैं पनीर फ्राई नहीं करती हूँ। और अब हमारा ये मेन जो सबसे स्पेशल इंग्रेडिएंट है जिसकी वजह से खाने में कोई टेस्ट ही नहीं आएगा, चाहे आप जितने मसाले तेल पनीर डाल लो। तो यहाँ पे अब मैं ऐड कर रही हूँ नमक। नमक यहाँ पे जो भी मैंने क्वांटिटी बताई है, सौ ग्राम पनीर मैंने लिया था, उसके अकॉर्डिंग ही मैंने सारी क्वांटिटी आपको बताई है मसाले वगैरह की, तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे मैंने नमक मेरे टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो। अगर कम खाते हो तो कम नमक, ज़्यादा जिन लोगों को ज़्यादा पसंद है तो वो अपने हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो। तो भाई ये सब मिक्स करने के बाद, नमक डालने के बाद पाँच मिनट के लिए आपको ढक के रख देना है। और उसके बाद ये आपकी शाही पनीर, सॉरी यार बार बार शाही पनीर आ रहा है, kadahi paneer बनकर रेडी हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे धनिया, थोड़ा सा गार्निश कर देंगे और इसको ढक देंगे ताकि धनिया की जो खुशबू है वो अच्छी तरीके से आ जाए और आप किसी के सामने जब ढक्कन उठाओ तो उसकी खुशबू से उसका मन खुश हो जाए। कहते हैं ना, खाने की खुशबू से ही पेट भर गया, तो वही हाल है। तो ये था sunday special kadahi paneer. I hope कि आप सबको पसंद आया होगा। तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, bye.